Hey everyone, welcome to Shom's IAS. मैं हूँ Shivangi Sharma and here I'm with second chapter of class 8th history. So हम 8th क्लास में शिफ्ट हो चुके हैं। सो, ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगा के इसको सुनोगे, बिकॉज इस चैप्टर में हम डिस्कस करने वाले हैं, हम पता करने वाले हैं कैसे जो ब्रिटिशर्स थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, कैसे वो आए और कैसे उन्होंने धीरे धीरे हमारे इसमें मतलब कंपनी ने कैसे अपनी पावर एस्टेब्लिश कर ली, बेसिकली हम वो यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सो, चैप्टर का नाम ही है फ्रॉम ट्रेड टू टेरिटरी। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जो कंपनी है यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे वो ट्रेड करने के लिए बेसिकली यहाँ इंडिया में आए थे। उनका मतलब ऐसे राज करने का वैसे कोई मकसद था नहीं। सो, उनका जो मेन मोटिव था डैट वॉज ट्रेड, ठीक है। सो, हम यहाँ पे शुरू करते हैं अपना chapter. Chapter is gonna be very interesting. So जैसे कि हमने सेवन्थ क्लास में डिस्कस करा था कि जो मुग़ल रूलर्स थे, जो मुग़ल एम्पायर था, उसका जो सबसे लास्ट पावरफुल रूलर था, मतलब लास्ट रूलर जो उसके पास थोड़ी सी पावर थी, डैट वाज औरंगज़ेब। उसके बाद जो भी जो भी रूलर्स आए वो मतलब उनकी इतनी कुछ ज़्यादा चलती नहीं थी, ठीक है। तो औरंगज़ेब ने अपनी टेरिटरी के अंदर बहुत ही ज़्यादा एरिया लिया हुआ था, जिसको आज हम इंडिया बोलते हैं, ठीक है। सो औरंगज़ेब की डेथ हुई 1707 में, और 1707 में जब उनकी डेथ हुई तो जो भी मुग़ल गवर्नर्स थे, यानी कि जो भी सूबेदार थे और बड़े बड़े ज़मींदार थे, उन्होंने अपनी ही अथॉरिटी बनानी शुरू कर दी, अपना ही किंगडम बनाना शुरू कर दिया, एक regional kingdom. Regional kingdom in the sense, जैसे औरंगज़ेब का बहुत मतलब बड़ी जगह थी, उसमें थोड़े थोड़े पार्ट में, जैसे दिस इज़ मतलब इंडिया का मैप नहीं मैं नहीं बनाऊंगी बिकॉज इंडिया का मैप इतना अच्छा मेरे से नहीं बनेगा। So here suppose this is India, तो इंडिया में जैसे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स है, राइट, अलग अलग स्टेट्स है, अलग अलग स्टेट्स है, तो इस अलग अलग स्टेट का अलग अलग चीफ मिनिस्टर भी है, राइट। सो उसी तरीके से जो uh, उसी मतलब उसी तरीके से औरंगज़ेब के अंदर जो भी अंडर जो भी रीजन आता था, वहाँ पर जो उनके बड़े बड़े ज़मींदार थे उन्होंने अप अपना मतलब ऐसे रीजनल किंगडम एस्टेब्लिश करना शुरू कर दिया था, ठीक है। जब इतने बड़े बड़े मतलब पूरी हमारी कंट्री में जब इतने बड़े बड़े रीजनल किंगडम्स बन गए तो दिल्ली जो कि कैपिटल थी वो एक इफेक्टिव सेंटर जैसा अब नहीं काम कर रहा था, मतलब ठीक है, एक इफेक्टिव सेंटर लग नहीं रहा था वो, बिकॉज पूरे कंट्री में ऐसे मतलब पूरे पूरी जो रीजन था वहाँ पे छोटे छोटे पावरफुल स्टेट्स बन चुके थे। तो सेकेंड मतलब जब एटीन सेंचुरी का सेकेंड हाफ आया तब एक नई पावर आई, डैट वाज मतलब पॉलिटिकल, जो पॉलिटिकल रीजन है उधर एक नई power I, that were the British. So eighteen century is mid second half of eighteen century is 1750 के बाद वाला टाइम, ठीक है। तो उस टाइम ब्रिटिशर्स आए। तो ये क्वेश्चन शुरू हो रहा है कि आप लोगों को पता है कि जो ब्रिटिशर्स थे वो एक स्मॉल ट्रेडिंग कंपनी की तरह आए थे, ठीक है। उनका मतलब ऐसा कोई उनका मोटिव था नहीं टेरिटरी को एक्वायर करने का, बट फिर भी वो इतने बड़े एम्पायर के मास्टर कैसे बन गए, इसी चैप्टर में हम वो लोग हम आ, हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। So East India Company comes east, तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं। सो, देखो सोलह सौ में इन सिक्सटीन हंड्रेड में जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई मतलब इंग्लैंड से इंडिया, तो बेसिकली आने मतलब उन्होंने जो उस टाइम की जो क्वीन, जो क्वीन थी that was Queen Elizabeth one, उनसे उन्होंने एक चार्टर लिया। चार्टर इन द सेंस एक, एक रिक्वेस्ट उन्होंने डाली और वो क्वीन एलिजाबेथ ने ग्रांट कर दी। ग्रांट इन द सेंस मतलब इट वॉज काइंड ऑफ कि एलिजाबेथ ने उनको परमिशन दे दी थी कि वो इंडिया जाकर मतलब इंडिया में आकर जो है ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने उनको एक राइट दे दिया, ठीक है। तो बेसिकली पूरे, पूरे इंग्लैंड से सिर्फ इकलौती एक कंपनी थी, एक ये मतलब एक कंपनी थी जिसको क्वीन एलिजाबेथ ने ये ग्रांट करा था कि तुम वहाँ जाके ट्रेड करो, उसके अलावा और कोई कंपनी नहीं थी, ठीक है। तो उसका तो इनको कोई डर नहीं था। तो बेसिकली ये लोग करते क्या थे कि ये कम इन्होंने ना ओशंस के थ्रू अपने वेंचर बना दिए, मतलब जगह बना दी और अलग अलग नई नई लैंड्स में वो आए, मतलब बसे। उन्होंने क्या किया, वो यहाँ के जो भी गुड्स थे उनको ख़रीदते थे और मतलब सस्ते प्राइस में ख़रीदते थे और यूरोप जाके उन्हें हायर प्राइजेस में बेचते थे, ठीक है। तो जो कंपनी थी, जो कंपनी थी ऑफकोर्स उनको कोई भी टें-, उनको कोई भी मतलब कंपटीशन का कोई टेंशन ही नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, बिकॉज उन्हें ये पता था कि इंग्लैंड से कोई और आ ही नहीं सकती है, ठीक है। मतलब वही थे, वो करते क्या थे बेसिकली, वो एक मतलब मार्केट, मतलब जो मार्केंटाइल ट्रेडिशनल ट्रेडिंग कंपनीज थी वो वो थे। मार्केटाइल यहाँ पे देखो हमारे पास वर्ड मीनिंग भी है। तो एक ऐसी बिजनेस एंटरप्राइज जो सस्ती चीज़ें खरीदती है और महंगी बेच देती है। सो वही हमने यहाँ पे पढ़ा कि वो बेसिकली क्या करते थे, वो अपना प्रॉफिट बनाने के लिए, उस टाइम पे प्रॉफिट बनाने के लिए वो क्या क्या करते थे कि कोई भी कमोडिटी, कोई भी प्रोडक्ट को वो यहाँ से ख़रीदते थे, एक, एक कम मतलब चीपर ख़रीदते थे, सस्ते रेट में ख़रीदते थे और उसको वहाँ जाके डियर में बेचते थे। डियर इन द सेंस, यहाँ पे डियर का मतलब है मतलब उसको कॉस्टली बेचा करते थे, उसका थोड़ा मतलब प्रॉफिट जनरेट करते थे अपना, ठीक है। तो ये जो रॉयल चार्टर था जो एलिजाबेथ वन ने इनको दिया था, इसमें ये बेसिकली सिर्फ इंग्लैंड के, इंग्लैंड मतलब इंग्लैंड के जो यूरोप की जो बेसिकली मतलब नॉट यूरोप बट इंग्लैंड की जो बेसिकली और कंपनीज है वो नहीं आ सकती थी, ठीक है, बट और तो आ सकते थे, ठीक है। सो सिर्फ एक मिनट, सो हेयर बेसिकली क्या बता रहे हैं कि जो रॉयल चार्टर था उस वो सिर्फ जो यूरोपियन पावर्स थी उसी वो उन्हीं को एंटर करने से प्रिवेंट करते थे, बाकी तो आ, बाकी तो सारे आएंगे ऑफ कोर्स, ठीक है। तो जो सबसे पहले जो इंग्लिश, जो फर्स्ट इंग्लिश शिप आया था वो आया था केप ऑफ गुड होप, मतलब जो केप ऑफ गुड होप है वहाँ से वो आया था अफ्रीका के वेस्ट कोस्ट से। तो इंग्लिश शिप, इंग्लिश शिप का मतलब है यहाँ पे इंग्लिश हम ब्रिटिशर्स के लिए यूज़ करते थे। तो जो पहला ब्रिटिशर शिप था, जो पहला ब्रिटिशर्स का शिप था वो मतलब वो आया था केप ऑफ गुड होप के पास से और इंडियन ओशन को क्रॉस करके, ठीक है।
बट उससे पहले ही पोर्टुगीज़, जो पोर्टुगीज़ लोग थे उन्होंने इंडिया को मतलब काइंड ऑफ एक्सप्लोर कर लिया था, उन्हें इंडिया के बारे में पता चल गया था, ठीक है। सो उसमें से भी और मतलब उन्होंने भी अपना गोवा में बेसिकली अपना जो है वो बेस बना लिया था। उसमें से भी जो वास्को वास्को द गामा है वो एक पोर्टुगीज़ एक्सप्लोरर थे जिन्होंने डिस्कवर करा था ये सी रूट जिससे अब सारे ट्रैवल कर रहे थे, ठीक है। तो वो सी रूट उन्होंने 1498 में ही डिस्कवर कर दिया था, 1498 में, ठीक है। सो ब्रिटिशर्स तो उसके लगभग 100 साल के बाद आए, तो उन्होंने 1948 में ही वो बना दिया था, ठीक है, मतलब डिस्कवर कर दिया था, बना नहीं दिया था, वेरी सॉरी, ठीक है। उसके बाद अर्ली सेवनटीन्स में, जो अर्ली सेवनटीन सेंचुरी थी, यानी कि 1600 की शुरुआत में, सॉरी 1600 की शुरुआत में, उस टाइम पे डच, जो डच लोग थे वो भी हमें एक्सप्लोर करते करते इधर आ चुके थे। उसके बाद फ्रेंच भी आ गए थे, ठीक है। सो आप देखो कितने टाइम के बाद ब्रिटिशर्स आए थे, ठीक है। सबसे पहले पोर्टुगीज़ आए, फिर डच आए, फिर फ्रेंच आए, फिर जाके कहीं अभी ब्रिटिशर्स आए, ठीक है। तो इन सभी ये सारे बेसिकली इनका जो मेन मोटिव था डैट वाज ट्रेड, ये सारे ट्रेड करने ही आए थे। तो मतलब इनका जो प्रॉब्लम ये आ रही थी कि इन सारे लोगों को एक ही चीज़ खरीदनी थी, ठीक है, सेम प्रोडक्ट पे इन लोगों को मतलब इंटरेस्ट था। तो बेसिकली जो वो जो वो सेम थिंग्स थी जिन पे सबसे ज़्यादा इनको इंटरेस्ट था, वो सबसे पहले इट वॉज कॉटन, सिल्क, ये तो फैब्रिक्स हैं, ठीक है। उसके अलावा कुछ मसाले, पेपर, क्लोव, कार्डमम, सिनेमम, मतलब इनका भी बहुत बड़ी डिमांड थी, ठीक है। सो, जब इतना सारा कंपटीशन आ गया, यूरोपियन कंपनीज भी आ गई थी, तो उसकी वजह से क्या हुआ कि जो प्राइजेस थी, ऑफ कोर्स जब कंपटीशन होता है तो प्राइजेस किसी भी चीज़ की बढ़ जाती है, ठीक है, तो उसका प्राइस भी बढ़ गया, ठीक है। तो जब प्राइस बढ़ गया तो ऑफ कोर्स प्रॉफिट थोड़ा कम हो गया, मतलब कितना प्रॉफिट कमा सकते थे वो थोड़ा कम हो गया, थोड़ी वहाँ पे रिडक्शन हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो अगर ट्रेडिंग कंपनीज को फ्लरिश होना है तो उनके पास एक ही रास्ता था, उनके पास ये रास्ता था कि उनको करनी पड़ेगी बैटल, उनको लड़ाइयाँ करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर उनको मतलब अगर उनको फ्लरिश होना है, suppose this is a company A company, मतलब अगर, अगर उस सिनेरियो में ए बी सी डी ये चार कंपनी है, ठीक है, तो अगर उनमें से एक भी कंपनी फ्लरिश होना चाहती है तो उनको बाकी की तीन कंपनीज को हटाना पड़ेगा, ठीक है। सो यहीं पे हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो अगर सिक्योर करना है मार्केट तो बाकी को हटाना पड़ेगा, इसलिए उसका उन्होंने क्या करी, उन्होंने करी बैटल्स, बहुत सारी लड़ाइयाँ देखने को मिली हमें, ठीक है, सेवनटीन्थ और एटीन सेंचुरी में। तो लोग, इन लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया कि इन्होंने एक दूसरे के शिप्स में हमला करना शुरू कर दिया, ठीक है, कि मतलब तुम लोग पहुंचो ही मत, हम भी देखते हैं तुम लोग कैसे ट्रेड करते हो। वो लोग उनको पहुंचने ही नहीं देते थे, ठीक है, उनके शिप्स को तोड़ दिया करते थे, जो रूट्स है, जो रास्ता है, उन्हीं को ब्लॉक कर दिया करते थे, ठीक है। ये सब कुछ हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो गुड्स की सप्लाईज ही नहीं होने देते थे, शिप्स को निकलने नहीं देते थे, ठीक है। सो, उस टाइम पे तो ये लोग क्या करते थे कि देखो जब उन्हें ट्रेड करना है और ट्रेड करना है साथ में बैटल भी करनी है ताकि वो अच्छे से ट्रेड कर सके, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ना आर्मीज़ बनाना शुरू कर दी लड़ाइयों के लिए, आर्मीज़ और फोर्ट्स बनाना शुरू कर दिए। फोर्ट्स क्या होते हैं, किले, ठीक है। आर्मीज़ और फोर्ट्स बनाने शुरू कर दिए ताकि वो अपनी ट्रेड, जो इनकी ट्रेड है वो ईजिली कर सके। अब देखो ये जहाँ पर भी आर्मी सेटअप कर रहे हैं या जहाँ पे भी फोर्ट्स बना रहे हैं, वो जगह तो लोकल रूलर की है, है ना। लोकल रूलर की जगह पे आप अपना एक फोर्ट खड़ा कर रहे हो तो वो लोकल रूलर मान जाएगा, ठीक है तुम जो कर रहे करते रहो, I am so happy. नहीं, ऐसा नहीं होता है, राइट। या फिर किसी लोकल रूलर की जगह पर आपकी आर्मीज घूम रही है, ऑफकोर्स उसको वो चीज़ हजम नहीं होगी। वही यहाँ पर हुआ कि क्या हुआ, जब जब ये सारे सीनेरियो लोकल रूलर्स ने देखा कि ये हमारी जगह पे फोर्ट्स बना रहे हैं, इनकी आर्मीज घूम रही है, तो उस टाइम पे भी लोकल रूलर्स के साथ थोड़ा कन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिला, ठीक है। तो वो हम अभी और अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी जब वो बंगाल में ट्रेड करने आई, ठीक है, बंगाल में जब उन्होंने ट्रेड शुरू किया, तो जो सबसे पहली इंग्लिश फैक्ट्री थी, इंग्लिश मतलब ब्रिटिशर्स, अभी हमने डिस्कस किया कि जो सबसे पहली इंग्लिश फैक्ट्री थी वो डिस वो सेट की गई थी हुगली रिवर के बैंक्स में, on the banks of river Hooghly in 1651, ठीक है। सो, ये जो कंपनी सेटअप हुई, ये इसको ना बेस माना गया, कंपनी ट्रेडर्स का बेस माना गया। इसके बाद से तो मतलब कंपनी शुरू होती गई। तो ये जो फैक्ट्री थी, इस फैक्ट्री में वेयर हाउस भी था जहाँ पे सामान रखा जाता था, और मतलब ऑफिसेज भी थे जहाँ पे कंपनी के ऑफिशियल बैठा करते थे, ठीक है। जैसे जैसे ट्रेड एक्सपेंड हुआ तो कंपनी ने, तो ये जो इन कंपनी ने क्या किया कि अपने मर्चेंट्स और ट्रेडर्स को लाकर यहीं पे सेटल करना शुरू कर दिया फैक्ट्रीज के आसपास। और एक वो हो गया था कि वो इजीली जा सके, हुगली रिवर थी, हुगली रिवर जाके मिलती थी ओशन में, और ओशन से वो इजीली ट्रैवल कर सकते थे, ठीक है। और 1969 में उन लोगों ने फोर्ट्स बनाने शुरू कर दिए, फिर से उन्होंने फोर्ट्स वगैरह बना दिए और सेटलमेंट कर दी ठीक ठाक, ठीक है। तो दो साल के बाद उन्होंने क्या किया, जो भी मुगल ऑफिशियल्स थे, देखो कितने चालाक थे ये ब्रिटिशर्स, जब मुगल ऑफिशियल्स थे उनको इन्होंने ब्राइब देना शुरू कर दी।
ब्राइब देना शुरू कर दी और बोला कि हम तुम्हें ज़मींदारी देते हैं तीन विलेजेस की, तीन विलेजेस की ज़मींदारी देते हैं, जो भी आएगा वो तुम्हें हमें देना है, ठीक है। तो उसमें से कौन कौन से जो जगह, उनमें से एक थी उस टाइम की कलिकटा, जो कि आज कलकत्ता या कोलकाता हम उसको बोलते हैं, ठीक है। सो उस टाइम पे इन अंग्रेज़ों ने क्या किया कि जो मुग़ल एम्परर थे औरंगज़ेब, उनसे एक फरमान इशू करवाया। फरमान वॉज लाइक एक ऑर्डर, एक रॉयल ऑर्डर उन्होंने मतलब उनसे इशू करवाया कि वो जो भी रेवेन्यू वहाँ से कलेक्ट करते हैं, जो भी वहाँ पे ट्रेड करते हैं, वो फ्री हो जाएगा, उनको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। ये फरमान उन्होंने उनसे मांगा और औरंगजेब ने उन्हें दे भी दिया, ठीक है। तो जो कंपनी की जो कंपनी ने कॉन्टिन्यूसली ट्राई करते रहा और उन्होंने कभी न मतलब वो औरंगजेब के फरमान को मैनिपुलेट करते ही रह गया और औरंगजेब ने उन्हें फरमान देते ही दिए, मतलब उनको देते ही दिए, ठीक है। तो उन्होंने उन्हें ड्यूटी फ्री ट्रेड करने के लिए एक वो दे दिया, ठीक है। तो उन्होंने ये ऑफिशियल्स इतने चालाक थे उस कंपनी के, उन्होंने ना प्राइवेट ट्रेड शुरू कर दिया साइड में, ठीक है। तो अब ड्यूटीज़ तो वो ले नहीं रहे, ठीक है। जब उनको बोला कि तुम ड्यूटी दो बिकॉज यू आर, क्योंकि तुम प्राइवेट ट्रेड भी कर रहे, तो उन्होंने मना कर दिया। तो ऐसे में मतलब बंगाल के जो रेवेन्यू है उधर तो बहुत ही एनॉर्मस लॉस होएगा, राइट। तो वहाँ के जो नवाब थे, बंगाल के जो नवाब थे, that was Murshid Quli Khan, तो उनको तो ये बात बिल्कुल भी नहीं हजम हुई कि तुम मेरी ही लैंड में आके ट्रेड भी कर रहे हो, ऊपर से प्राइवेट ट्रेड भी कर रहे हो और रेवेन्यू भी नहीं दे रहे। तो ये बात ऑफकोर्स मुर्शिद कुली खान को बिल्कुल नहीं पसंद आई, जो कि उस टाइम के बंगाल के नवाब थे, ठीक है। तो अब इन्हीं ट्रेड से बैटल्स कैसे हुई, लड़ाइयाँ कैसी हुई, ये अब हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक फ़ोटो है रॉबर्ट क्लीव की। सो इन्हीं रॉबर्ट क्लीव को अभी हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं, सो इनकी शक्ल याद कर लो, ठीक है। जस्ट किडिंग, शक्ल इतनी याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो अर्ली अर्ली एटीन सेंचुरी में जब कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुई, कंपनी जो कंपनी थी और बंगाल के मतलब बंगाल के जो नवाब थे, हमने अभी बताया क्यों, बिकॉज क्योंकि वो फ्री ट्रेड कर रहे थे उन्हीं की जगह पे, और ये बात औरंगजेब को, औरंगजेब को नहीं, सॉरी, उस जो मुर्शिद कुली खान थे उनको बिल्कुल नहीं पसंद आई। जैसे ही औरंगजेब की डेथ हुई, बंगाल नवाब्स ने अपनी पावर और अपनी ऑटोनॉमी को फिर से हाथ में ले लिया, सब कुछ पावर उनके पास फिर से आ गई, ठीक है। तो जो भी उनके पास मतलब उन्होंने बोला कि ये जो आसपास का एरिया है ना, उनकी पावर भी हमारी है। उन्होंने उन्होंने बताया कि हमारी क्या पावर थे, जो कि औरंगजेब की वजह से तुम लोग हमें फ्री ट्रेड कर रहे थे ना अभी तक, अब हम पावर पे आ चुके हैं फिर से, ठीक है। तो मुर्शिद कुली खान ने मुर्शिद खली मुर्शिद कुली खान के बाद जो नवाब बने वो बने अली वर्दी खान, और उसके बाद बने सिराबुद्दीन सिराज, सिराजुद्दौला, ठीक है, सिराजुद्दौला। सो फिर से मैं बता देती हूँ, बंगाल के जो नवाब थे वो उस टाइम थे मुर्शिद कली खान, उसके बाद वो बने अली वर्दी खान और उसके बाद सिराजुद्दौला, ठीक है। और इन ये तीनों के तीनों ही बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूलर्स थे, बहुत ही ज़्यादा मतलब हाई रूलर्स थे वो। तो जब इनसे कंपनी ने कंसेशंस मांगी, जैसे उन्होंने औरंगजेब से मांगी थी, इन्होंने साफ मना कर दिया कि हम तुम्हें कुछ नहीं कर देंगे, तुम क्या कर लोगे, ठीक है। और उल्टा उनसे मांगा कि तुम जो यहाँ पे ट्रेड करते हो ना, तुम्हें हमें ट्रिब्यूट देनी चाहिए, वो भी लार्ज अमाउंट में, ठीक है। तो उस टाइम पे जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने तो अपना अलग ही मतलब वो कर रहे, अपने खुद ही सिक्के बना रहे, अपना ही एक वो बनवा रहे हैं, ठीक है, कि हम ही करेंगे, हम खुद ही राजा बन रहे हैं। बट उन्होंने ना उनके कॉइन्स बनने दिए और उनके ये जो फोर्ट्स वगैरह वो बना रहे थे ना, जो वो फोर्ट्स बना रहे थे वो सारे फोर्ट्स वगैरह भी बना बनवाने उन्होंने बंद कर दिए उस टाइम पे, ठीक है। और उन्होंने ऐसा बोला कि ये जो कंपनी है ये सारी धोखा धोखा कर रही है हम लोगों के साथ, ये मतलब इतना बंगाल को, बंगाल का जो रेवेन्यू है इन्होंने इतना हाई अमाउंट में इन्होंने मतलब चुरा लिया काइंड ऑफ, ठीक है। और अब वो टैक्स पे करने को भी मना कर रही थी, इतना सब कुछ होने के बाद भी वो नवाबों को टैक्स पे करने को मना कर रही थी, उनको बहुत ही डिसरिस्पेक्टफुल लेटर्स लिख रही थी और जो नवाब्स थे और उनके ऑफिशियल्स थे उनको ह्यूमिलेट करने की कोशिश कर रहे थे, मतलब उनको बहुत ही उनको डिसरिस्पेक्ट कर रहे थे, उनको बिल्कुल भी रिस्पेक्ट देने के लिए वो राज़ी नहीं थे, ठीक है। तो कंपनी बहुत ही अनजस्ट डिमांड रखी जा रही थी, ठीक है, और मतलब जो भी लोकल ऑफिशियल्स थे जिसकी वजह से कंपनी की जो ट्रेड है वो थोड़ी थोड़ी ख़राब हो रही थी उस टाइम पे। तो ट्रेड तभी फ्लरिश हो पाती जब वो सारी ड्यूटीज़ हटाई जाती है, बट वो रूलर्स मना कर रहे थे कि हम नहीं हटाएंगे, ठीक है। तो उन्होंने ऐसा बोला कि अगर आप चाहते हो कि ये ट्रेड बढ़े तो हमें ये सारे विलेजेस दे दो और हमारे सारे फोर्ट्स फिर से बनने दो। बट जो एम्परर्स थे, जो किंग्स थे, उन्होंने मना करा कि नहीं, हम ये नहीं करने देंगे, जिसकी वजह से फाइनली इस कन्फ्लिक्ट की वजह से एक लड़ाई हुई, that was a famous battle of Plassey, ठीक है। बैटल ऑफ प्लासी क्यों हुई मुझे लगता है अब आपको क्लियर हो गया होगा। बैटल ऑफ प्लासी इसीलिए हुई थी बिकॉज कंपनी जो भी आ, आ, मतलब जो भी ये आपने वो रख रही थी आगे, मतलब जो भी काइंड ऑफ मैं बता दूँ आपको कि अपनी शर्तें रख रही थी आगे, वो उस टाइम पे मुर्शिद कली खान, अली वर्दी खान या सिराजुद्दीन अल्लाह हो, वो कोई भी उनको सिराजुद्दौला वो कोई भी उनकी वो नहीं मान रही थी, जिसकी वजह से बैटल ऑफ प्लासी हुई, ठीक है। जब अली वर्दी खान की डेथ हुई 1756 में, तब सिराजुद्दौला बने, हमने अभी पढ़ा था, तब वो मतलब बंगाल के नवाब बने। तो कंपनी को ये टेंशन थी कि हमें एक ऐसा रूलर मिल जाए जो एक मतलब कठपुतली हो और हमें थोड़ा सा मतलब कंसेशन वगैरह मिल जाए। तो सक्सेस तो उनके पास थी नहीं, बट वो फिर भी सिराजुद्दीन जो सिराजुद्दौला थे उनकी रेवल्स के पास गए, ठीक है। तो सिराजुद्दौला से उन्होंने मतलब कंपनी में जो भी उन्होंने मांगा कंपनी से, बट सिराजुद्दौला ने उनके मतलब फोर्टिफिकेशन अभी भी बंद ही रखे और उनको बोला कि तुम रेवेन्यू दो, मतलब तुम जो भी दे रहे हो, जो भी मुझे बोल रहे हो, मैं नहीं मानने वाला हूँ, सीधी सी बात। तुम मेरी ही लैंड में रह के ये सब कुछ कर रहे हो ना, तुम मतलब वो देने के लिए राज़ी हो और तुम बोल रहे हो मैं ये सब कुछ भी करो। तो जब नेगोशिएशन फेल हो गया तब क्या किया कि जो नवाब थे उन्होंने तीस हज़ार सोल्जर, जो तीस हज़ार सोल्जर्स लेकर इंग्लिश की मतलब इंग्लिश फैक्ट्री थी एक कसिम बाज़ार में, वहाँ पर अटैक कर दिया। जब उन्होंने यहाँ पर अटैक किया तो वहाँ का जो कंपनी ऑफिशियल थे उनको कैप्चर कर लिया, उनको बंदी बना लिया और उनको वेयर, उनका जो वेयर हाउस था उसको बंद कर दिया गया, सारे इंग्लिश मैन को डिसआर्म कर दिया गया और जो भी उनके इंग्लिश शिप्स थे उनको सभी को ब्लॉकेज वगैरह उन्होंने डाल दी, ठीक है। जब वो कलकत्ता की तरफ जा रहे थे, कल मतलब फिर वो जा रहे थे कलकत्ता की तरफ, उनकी जो कंपनी की कंपनी की जो फोर्ट है ताकि वो वहाँ पे भी कंट्रोल ले सके। जैसे ये बात पता चली कि कलकत्ता गिर गई है, कलकत्ता गिर गई इन द सेंस कलकत्ता में ब्रिटिशर्स गिर चुके हैं, उनकी उनकी हार हो चुकी है, तब मद्रास के जो कंपनी ऑफिशियल्स थे उन्होंने फोर्सेस भेज दी रॉबर्ट क्लीव के अंदर, मतलब रॉबर्ट क्लीव जो थे वो सुपरवाइजर थे, उनके अंडर, उनके कमांड के अंडर उन्होंने अपनी फोर्सेस भेज दी, ठीक है। सो, अभी मैंने बताया था, सो 1757 में जो रॉबर्ट क्लीव थे उनकी जो कंपनी आर्मी थी वो उन्होंने लड़ाई करी सिराजुद्दौला के अगेंस्ट प्लासी में, ठीक है, और वो हार भी गए। और उनका उनके हारने का एक बहुत बड़ा रीज़न था कि जो मीर जहाँ थे वो सिराजुद्दौला के एक कमांडर थे। तो ये देखो यहाँ पर हमारे पास सिराजुद्दौला की एक पिक्चर है। सो मीर जफ़र ने क्या किया कि अंग्रेज़ों का साथ देकर सिराजुद्दौला को मरवा दिया, ठीक है, और बदले में उनको ये, और बदले में उन्होंने उनको ये बोल दिया कि मतलब तुम यहाँ पे तुम्हें नवाब बना देंगे हम, एक बार सिराजुद्दौला को मरने दो। तो उन्होंने हेल्प करी और सिराजुद्दौला की, सिराजुद्दौला की डेथ हो गई, ठीक है। तो सबसे पहली लड़ाई थी ये जो ब्रिटिशर्स जीते, इसके वजह से बैटल ऑफ प्लासी बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी, ठीक है, अक्रॉस द इंडिया. तो जब प्लासी की जो युद्ध था वो हम लोग हार चुके थे और सिराजुद्दौला की मतलब जो सिराजुद्दौला थे उनको असेसिनेट कर दिया गया था, उनका मर्डर कर दिया गया था, उनको मार दिया गया था, तब मीर जफ़र को नवाब बना दिया गया, ठीक है, उस टाइम पे कि चलो तुम अब तक संभालो क्योंकि सिराजुद्दौला तो है नहीं और तुमने हमारी हेल्प भी करी है। तो उस उस टाइम तक भी जो कंपनी थी उनका कोई इच्छा नहीं थी कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को संभाले या फिर मतलब राज करे, इसलिए उनका बस मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि उनकी ट्रेड में एक्सपेंशन हो, बस उनका ट्रेड बढ़ता जाए, ठीक है। तो ये सब कुछ तभी हो सकता था जब उन्हें प्रिविलेजेस मिले और मतलब अगर वो ऐसा होता है, सब कुछ सही जाता है, तो हम क्यों डायरेक्टली मतलब राज करें टेरिटरी पे, हमें राज नहीं करना है, है ना, इसलिए। बट जल्दी ही कंपनी को ये पता चल गया कि अगर हम राज नहीं करें तो हमारा ट्रेड तो बहुत ही मुश्किल हो रहा है, ये तो कुछ भी नहीं करने दे रहे, इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट। जो पपेट नवाब्स उन्होंने बनाए थे ना, जो उन्होंने हाथों की कठपुतलियाँ की जो नवाब्स बनाए थे, वो भी उनका कोई काम आ ही नहीं रहे थे आफ्टर ऑल, ठीक है। तो उनके पास जो एंड में जो मतलब जो रह जाता है वो है कि वो सॉवरेनिटी दिखाए और अपना राज बसाना शुरू करे। तो कंपनी ने किया क्या, जब मीर जफ़र ने प्रोटेस्ट करा, मीर और जब मीर जफ़र ने प्रो-, प्रोटेस्ट किया तब उन्होंने मीर जफ़र को हटाकर उनके जगह पे मीर कस-, मीर क्वासिम को रख दिया उनके जगह पे। पर जब मीर क्वासिम ने ये बताया कि बैट कि बुक्सर की लड़ाई पे वो हार जाएंगे और जो कि अभी बंगाल में होने वाली है, तो उन्होंने उनको हटा के फिर से मीर जफ़र को वहाँ पे उसी पोजीशन में रख दिया। बट जो नवाब थे उनको पाँच लाख रुपए महीने का उन कंपनी को देना था, ताकि वो कंपनी जो है अपनी वॉर वगैरह को फाइनेंस करके रख सके, अपनी हर चीज़ के लिए, मतलब उनको जितना चाहिए था उतना वो कर सके। बट वो पैसे कम थे तो वो और भी मांग ही रहे थे कि और टेरिटरी दे दो हमें, और रेवेन्यू दे दो, सब कुछ ही तुम हमें ही दे दो। बट जब मीर जफ़र की डेथ हुई 1765 में, तब, तब कंपनी का मूड चेंज हो गया। अब उन्होंने बोला कि अब हमें ना पपेट नवाब चाहिए, अब हम ही नवाब बनेंगे, हम खुद ही नवाब बनेंगे, ठीक है। फाइनली 1765 में जो मुग़ल एम्परर थे, और ये जो इन्होंने बोला ना कि हम ही नवाब बनेंगे, ये बोलने वाले भी क्लीव थे, ठीक है। तो फाइनली 1765 में जो मुग़ल एम्परर्स थे उन्होंने एक कंपनी बनाई as the दीवान, as the Diwan of the province of Bengal, ठीक है। तो इन दीवानी, ये जो, अ, दीवानी थे, इन्होंने अलाउ किया कंपनी को कि तुम बहुत बड़ा बड़ा जितना जितना तुम्हें रेवेन्यू लेना है तुम ले जाओ, बंगाल की पूरी रिसोर्स तुम चुरा लो, ठीक है। तो इध-, इधर भी मतलब जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस कर रहे थे ना कंपनी, वो सॉल्व हो गई, ठीक है। तो अब जैसे अर्ली एटीन सेंचुरी शुरू हुई, अर्ली एटीन सेंचुरी मतलब सेवनटीन हंड्रेड्स के स्टार्टिंग, ठीक है। सो ये याद रखना है, सेंचुरी हम अठारह भी होते हैं बट साल सत्रह चल रहा होता है। जैसे, अ, अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही है बट अभी जो साल है डैट आर 2023, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी, सो आप समझ रहे होंगे, ठीक है। सो, अ, मतलब इस टाइम पे जो इनका ट्रेड है वो और बढ़ गया इंडिया के साथ। बट उन्हें क्या करना था ना, उन्हें मतलब बहुत सारे गुड्स तो वो ले गए थे, खरीद चुके थे, बट उन्हें गोल्ड और सिल्वर ले जाना था। तो मतलब इंडिया से वो गोल्ड और सिल्वर ले जाके ब्रिटेन में इंपोर्ट कर दिया करते थे। ये इसलिए होता था क्योंकि मतलब ब्रिटेन के पास कोई गुड्स था नहीं कि वो इंडिया में आके बेचे। सो तो the outflow of good of Britain, जैसे बैटल ऑफ प्लासी हुई उस टाइम पे ये जो आउटफ्लो था ये थोड़ा कम हो गया था, ठीक है। और, और जैसे ही दीवानी का एजम्पशन हुआ ये बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। तो जो रेवेन्यू थे वो, क्योंकि अब देखो ना, क्योंकि उस टाइम पे उन्हें ना रेवेन्यू नहीं कलेक्ट करना पड़ रहा था, मतलब रेवेन्यू करने ही नहीं दे रहे थे। अब रेवेन्यू करने दे रहे तो क्यों ले जाना है, ठीक है। तो अब वो जो रेवेन्यू थे वो जो उनको मिलता था उसमें वो और कॉटन खरीद लिया करते थे और मतलब सिल्क वगैरह खरीद लिया करते थे, अपनी कंपनी ट्रूप्स बना लिया करते थे, अपनी फोर्ट और ऑफिसेज कलकत्ता में बनाने पे वो लगा दिया करते थे, ठीक है। अब क्या हुआ, जैसे हमने पढ़ा तो कंपनी के जो ऑफिशियल्स थे वो बन गए नवाब्स, ठीक है, यानी कि नवाबी, उनका अपना एक्सेंट में नवाब्स वो लोग बन चुके थे, ठीक है। बेसिकली इसका मतलब यही है कि कंपनी ने और पावर और अथॉरिटी तो ले ही ली, जबकि नवाब की तरह जीने के भी उन लोगों ने सपने देख लिए कि अब तो हम नवाब की तरह जिएंगे, ठीक है। जैसी बैटल ऑफ प्लासी हुई उस टाइम पे जो एक्चुअल नवाब्स थे उनको फोर्स किया गया कि जो भी लैंड है, जो भी लैंड उनके पास है वो उन्हें उनको देनी पड़ेगी और बहुत मतलब वास्ट अमाउंट का मनी उन्हें एज अ गिफ्ट देने के लिए फोर्स करा कंपनी ऑफिशियल्स ने खुद को ही देने के लिए, ठीक है। तो जो रॉबर्ट क्लीव थे उन्होंने मतलब इंडिया का फॉर्च्यून को बर्बाद ही कर दिया था काइंड ऑफ। तो वो मद्रास आए, जो कि अब चेन्नई है, फिर वो मद्रास आए इंग्लैंड से 1743 में, सिर्फ 18 साल के थे वो उस टाइम जब वो आए, ठीक है। सेवन, पर जब 1767 में जब वो भारत को छोड़ने लगे तब उनका जो मतलब वो था, जो उनका वेल्थ थी उनके पास थी around see one ten hundred thousand ten thousand lakh, so around four, four lakh one thousand and something something, ठीक है। सो इंटरेस्टिंगली जब इतना उनके पास वेल्थ आ गई थी तो जो गवर्नर थे बंगाल के उन्होंने पूछा, उन, मतलब उनका बेसिकली यही काम था कि वो करप्शन हटाए, बट उनके पास इतना सारा खुद के पास पैसा आ रहा था 1722 के बाद, तो जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी उनको ना थोड़ा लगा कि कुछ तो सस्पिशियस है, इतना पैसा इसके पास कैसे आ सकता है, इतनी वो वास्ट वेल्थ कैसे आ सकती है उसके पास। तो जब उन्हें पता चला कि उनके बारे में ऐसी खोजबीन हो रही है 1722 में, तो एंड में 1774 में जाके उन्होंने सुसाइड कमिट कर लिया, ठीक है। बट इतने सारे ऑफिशियल्स आए थे, बट सभी मतलब उन क्लीव की तरह इतने सारे पैसे नहीं कमा पाए। कुछ तो बहुत मतलब डेथ होगी काफ़ियों की, या तो डिजीज़ की वजह से या तो लड़ाइयों की वजह से, बट उनमें से सारे करप्ट या डिसऑनेस्ट नहीं थे, बहुत बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से थे बहुत लोग जो सिर्फ इतना चाह रहे थे कि बस उनके पास थोड़ा सा पैसा आ जाए, थोड़ा इनफ वो अर्न कर ले, फिर वो चले जाएंगे वापस ब्रिटेन और अपना कंफर्टेबल लाइफ जिएंगे, ठीक है। ऐसा हुआ भी, काफ़ियों के साथ हुआ, बट काफ़ी लोग मर गए और जिनको जो ऐसे हो गए जो वापस चले गए और मतलब अपना अपने रिचेस को उसके बाद उन्होंने फ्लॉन्ट किया, उन्हीं लोगों को हमने नवाब्स बोला गया, ठीक है। सो उन्हीं का मतलब नवाब का एक उन्होंने थोड़ा सा सेंस बनाया।
सो, अब कंपनी का रूल एक्सपेंड कैसे हुआ, ठीक है। सो, यहाँ पे तो हमने देखा कि थोड़ा थोड़ा कभी कम हो रहा है कभी ज़्यादा हो रहा है, अब एक्सपेंड हुआ कैसे। सो, यहाँ पे देखो, अगर हम एनालाइज करें ये जो भी प्रोसेस था, सो इसमें जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी 1757 से लेके 1857 तक बहुत ही की एस्पेक्ट्स थे जो इमर्ज हुए, ठीक है। तो आप देखोगे कि कंपनी ना बहुत ही रेयरली, कंपनी ने ना किसी भी अननोन टेरिटरी पे, जो टेरिटरी वो जानते नहीं है, उधर ना उन्होंने कोई भी अटैक नहीं किया। उसके अलावा उन्होंने इंडिया की ही टेरिटरी को मतलब कवर करना शुरू किया, चाहे वो पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो या डिप्लोमेटिक मेथड हो, किसी भी तरह से बाहर नहीं उन्होंने मतलब अटैक किया, इंडिया को ही अपने अंडर अंडर करना शुरू किया। सो, बक्सर की लड़ाई के बाद 1764 में जो कंपनी है, मतलब उन्होंने इंडियन स्टेट्स के कुछ रेसिडेंट्स को अपॉइंट करा। वो मतलब बेसिकली पॉलिटिकल और कमर्शियल एजेंट्स थे जो उनके मतलब उनको सर्व करते थे, बदले में कंपनी उनको इंटरेस्ट दे दिया करती थी, ठीक है। So throughout the residents the company official begin interfering in the internal. जब ये बन गए, ठीक है, क्योंकि वो थे तो इंडियन ही जो इनके रेजिडेंट्स थे, ठीक है, जो इनको उन्होंने अपॉइंट किया, तो उनकी वजह से क्या हो रहा था कि ये जो कंपनी है, ये जो इंटरनल अफेयर है ना हमारी इंडियन स्टेट्स की, उधर भी इन्होंने टांग अड़ाना शुरू कर दी। और उन्होंने डिसाइड करा कि उन्होंने मतलब डिसाइड करने की ये कोशिश की कि जो थ्रोन है उनके सक्सेसर वही लोग होंगे, ठीक है, जिनको उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन पोस्ट दी थी उन्हीं को वो लोग थ्रोन में बिठा दिया करेंगे, ठीक है। तो समटाइम्स तो जो भी मतलब इंडियन रूलर्स थे उनको मतलब उनको उनकी जो इंडिपेंडेंट फोर्सेस थी ना, इंडिपेंडेंट आर्म फोर्स थी, वो यूज़ नहीं करने दे रहे थे उनको, मतलब वो कंपनी ही उनको प्रोटेक्ट करेगी ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है। उसके बदले में भी उन्हें मतलब पे करना ही है सब कुछ, ठीक है। और अगर इंडियन रूलर्स पे करने में मतलब नहीं दे पाते, फेल हो जाते हैं, तो वो जितना पार्ट उससे मांगेंगे उतना वो उनको देना पड़ता था। एक एग्जाम्पल है, जब रिचर्ड वेलेस्ली ने, जो कि गवर्नमेंट जनरल थे, गवर्नर गवर्नर जनरल थे, उन्होंने अवध के नवाब को फोर्स करा था कि अपनी टेरिटरी की आधी दो कंपनी को 1801 में, जबकि वो जब वो मतलब सब्सिडरी फोर्सेस पे करने के लिए मतलब फेल हो गए थे, तो हैदराबाद मतलब हैदराबाद को भी ऐसे फोर्स करा गया था, मतलब इसी तरीके से, ठीक है। सो अब हम पढ़ते हैं टीपू सुल्तान के बारे में, the tiger of Mysore. So देखो, कंपनी अब मतलब ना अपना जाला फैला रही थी जगह जगह पर, तो कंपनी कंपनी को एक डर था, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट में डर था, ठीक है। क्योंकि देखो जब मैसूर था, मैसूर ने मैसूर बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा था हैदर अली और उनके फेमस बेटे टीपू सुल्तान के अंडर। तो मैसूर का जो ट्रेड है वो भी अच्छा चल रहा था, अपने मालाबार कोस्ट के अंदर अंदर वो अच्छा ट्रेड कर रहे थे। उनके पास उनके पास बहुत पेपर और बहुत कार्डमम था। तो 1784 में जब टीपू सुल्तान ने एक्सपोर्ट करना, मतलब सैंडलवुड, पेपर और कार्डमम का एक्सपोर्ट करना बंद किया अपने किंगडम से और उन्होंने सारे लोकल मर्चेंट्स को डिसअलाउ कर दिया कि कोई भी कंपनी के साथ ट्रेड नहीं करेगी, ठीक है। उन्होंने एक क्लोज रिलेशनशिप बनाया फ्रेंच के साथ, जो फ्रेंच इंडियन में, इंडिया में थे, और उन्हीं की मदद से अपनी जो आर्मी है उसको और ज़्यादा मॉडर्नाइज करा, ठीक है। ब्रिटिश को, जो ब्रिटिशर्स थे उनको बहुत डर था जब उन्होंने हैदर और टीपू को देखा कि वो इतने एरोगेंट है, इतने डेंजरस है, तो मतलब उनको थोड़ा डर लग रहा था कि मतलब उनको वो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ना ही मार पाएंगे। सो चार लड़ाइयाँ लड़ी गई इनके अगेंस्ट, ठीक है, जिसमें से जो कि लास्ट लड़ाई थी द बैटल ऑफ श्रीरंगपट्टनम, वही कंपनी जीती, ठीक है। टीपू टीपू सुल्तान को मार दिया गया अपनी कैपिटल श्रीरंगपट्टनम को जब वो बचा रहे थे तब वो मर गए। सो उसके बाद मैसूर को, मतलब मैसूर जो था वो फिर वोडियास की मतलब रूलिंग डायनेस्टी के अंदर आ गए and subsidy alliance was imposed on the state. So यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि टीपू का टीपू सुल्तान का एक टॉय टाइगर बनाया गया है और ये एक ब्रिटिशर के मतलब ऐसे ऊपर चढ़ा हुआ है, उसको मार रहा है। So here is the statue of the Britisher. तो बेसिकली यहाँ पे एक स्टोरी है कि जब से कब से जो टीपू सुल्तान है उनको किंग बोल, उनको टाइगर बोला जा रहा था। एक स्टोरी है कि जब टीपू सुल्तान अपने एक फ्रेंच दोस्त के साथ लड़ा, एक मतलब शिकार करने गए थे, तब वहाँ पे अचानक से एक टाइगर आ गया और उनकी गन नहीं चली और सब कुछ, उनका जो डैगर था मतलब जो खंजर था वो गिर गया, और जब तक वो खंजर उनके हाथ में नहीं आया तब तक उन्होंने अपने हाथों से ही शेर के साथ, टाइगर के साथ लड़ाई करी और फाइनली जब उनके हाथ में वो खंजर आया तब उन्होंने टाइगर को मारा, तब तक तो इसीलिए उनको द टाइगर ऑफ मैसूर भी बोला जाता था, ठीक है। अब देखते हैं war with the Marathas. So late eighteen century में अब कंपनी मतलब उन्होंने ना मराठा की पावर भी डिस्ट्रॉय कर दी धीरे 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 करके, वे, अ, क्योंकि जब मराठास की डिफीट हुई थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में, तो उनका, उन्होंने जो सपना देखा था कि वो दिल्ली को भी रूल करेंगे, वो सब कुछ बर्बाद हो गया, ठीक है। उनको बहुत सारे स्टेट्स में डिवाइड कर दिया गया और डिफरेंट डिफरेंट चीफ्स वहाँ पे बना दिए गए, जैसे सिंधिया, होलकर, गायकवाड़, भोंसले, ठीक है। ये जो भी चीफ्स थे इनको साथ में एक अलायंस में मतलब बना दिया जाता, अलायंस में ये लोग आते थे पेशवा के अंडर, जो कि प्राइम मिनिस्टर था काइंड ऑफ, उनके अंडर ये लोग आया करते थे, ठीक है। तो मतलब ये जो भी मतलब जो भी इनका इफेक्टिव मिलिट्री है और एडमिनिस्ट्रेशन हेड है, ये सब कुछ पुणे में बेस्ड था। उस टाइम के जो बहुत फेमस जो मराठा सोल्जर है, उन सोल्जर्स हैं, उनमें से दो नाम हैं, महादजी सिंधिया और नाना पाडनीस, ठीक है।
सो, जो मराठास थे उन्होंने मतलब अपनी लड़ाइयाँ वो हारे बहुत सारे, मतलब सबसे पहले लड़ाई जो वो हारे that was in 1782, that was the treaty of Salbai, जिनमें कोई क्लियर विक्टर था ही नहीं, वो बहुत मतलब अचानक से हार गए। फिर जो सेकंड एंग्लो मराठा वॉर हुई उसमें ब्रिटिशर्स जीत गए और पूरा उड़ीसा भी उन्हीं के पास चला गया। उसके साथ साथ जो भी यमुना रिवर का जो भी टेरिटरी है उसमें आगरा और दिल्ली भी आई, ठीक है। फाइनली जब थर्ड एंग्लो मराठा वॉर हुई तब मराठास की पावर बिल्कुल ही ख़त्म कर दी गई, जो पेशवास थे उन्हें हटा दिया गया और जो मतलब जो बिठूर और उनको बिठूर में भेज दिया गया, जो कि कानपुर के जगह, कानपुर के पास एक जगह है, ठीक है। द क्लेम टू पैरामाउंटसी, अब देखो एक तो ये ब्रिटिशर्स इनकी, इनका तो मरी नहीं भरता है, ये कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ मांगते ही रहते हैं। सो यहाँ पे देखो हमने जैसे ऊपर पढ़ा कि कंपनी का जो टेरिटर, जो टेरिटरी है वो बढ़ती ही जा रही थी। सो लॉर्ड हेस्टिंग के अंदर जो कि, अ, गवर्नर जनरल थे 1813 से लेके 1823 में, 10 साल का, 10 साल के लिए, इन्होंने एक नई पॉलिसी निकाली पैरामाउंटसी, ठीक है। सो बेसिकली इनमें इन्होंने यही बोला कि उन्होंने ये क्लेम करना शुरू किया कि उनकी जो पावर है वो सुप्रीम है, उनके ऊपर तो कोई पावर ही नहीं है, ठीक है। मतलब वो इंडियन स्टेट्स की जो पावर है उनसे भी ऊपर है। तो उन्होंने ऐसा बनाया जिसकी वजह से आगे जाके जो लेटर ब्रिटिश पॉलिसीज़ थी वो भी थोड़ी गाइड हुई। इस प्रोसेस में बेसिकली ये भी अनचैलेंज तो जाएगा नहीं, सभी ने इनको मतलब चैलेंज तो करा। इसमें जो ब्रिटिश थी उन्होंने जो भी छोटी छोटी जगहें हैं जैसे कितूर जो कि कर्नाटका में है, वहाँ पे जो रानी चना, चन्नम्मा है उन्होंने आर्म्स ली और उन्होंने ही लड़ाई लड़ी, एंटी ब्रिटिश लड़ाई उन्होंने लड़ी। बट 1824 में उनको बंदी बना लिया गया और वो उन्होंने मतलब प्रिजन में ही, जेल में ही अपना दम तोड़ दिया 1829 में, मतलब 5 साल वो जेल में रही, ठीक है। बट रायना जो कि एक बहुत ही पुअर चौकीदार थी संगोली की, कित्तूर की, उन्होंने बहुत मतलब रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस किया इनका, वो बिल्कुल भी ब्रिटिशर्स के बात नहीं माने। काफ़ी पॉपुलर सपोर्ट थे उनके पास, बट उन्होंने ब्रिटिशर्स के क्रैम्प्स जो कैंप्स थे और रिकॉर्ड्स थे उनको डिस्ट्रॉय कर दिया। बट उनको भी पकड़ लिया गया और उनको भी फांसी पे लटका दिया ब्रिटिशर्स ने 1813 पे, ठीक है। ऐसे केसेस हम और पढ़ेंगे आगे जाके इसी बुक में। सो एटीन एटीन थर्टीज़ में जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो रशिया के बारे में उनको थोड़ा टेंशन होने लग गई कि रशिया मतलब, अ, एशिया से आके नॉर्थ वेस्ट से आके क्या पता हमारे ऊपर राज ना कर ले अचानक से। तो उन्होंने अफ़गानिस्तान के साथ लड़ाई लड़ी 1838 में और 42 में, और एक इनडायरेक्ट कंपनी रूल वहाँ पे ना थाप दिया, इनडायरेक्ट ही था उनका, बस उन्होंने बस बोल दिया। उसके बाद उन्होंने जो अगली जगह जो थी जहाँ पे वो मतलब राज करने के चक्कर में थे, डैट वाज पंजाब। बट वहाँ पे जब उन्होंने महाराजा रंजीत सिंह का प्रेजेंस देखा तब वो थोड़ा पीछे हट गए। जब उनकी डेथ हुई 1839 में, तब दो मतलब लड़ाइयाँ लड़ी गई सिख किंगडम के साथ। सो अल्टीमेटली 1849 में पंजाब को भी उन्होंने मतलब अपने अंडर कर लिया। द डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स, अब यहाँ पे देखो जो लॉर्ड डलहौजी थे उन जो कि जो भी गवर्नर गवर्नर जनरल थे 1848 से लेके फिफ्टी, 1856 तक, उन्होंने बोला कि अगर कोई भी किंगडम में डेथ होती है, मतलब कोई भी किंगडम, मतलब अगर कोई भी किंगडम है जिसमें मेल नहीं है, मतलब राजा मर गया उसके बाद उसकी जगह संभालने के लिए कोई नहीं है, तो उसको हम लैप्स बोल देंगे और वो कंपनी की टेरिटरी के अंदर आ जाएगी। मतलब कुछ भी, सब कुछ, कुछ भी जहाँ से भी दिखता है अपने अंदर कर लो उन्होंने। तो ऐसे ही करके उन्होंने, अ, सतारा की जो जगह थी, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर और झांसी, झांसी की तो हम सभी को स्टोरी पता है, है ना, ऐसे करके इन्होंने जगह को घेरना शुरू कर दिया। फाइनली 1856 में उन्होंने मतलब कंपनी ने अवध को भी मतलब अवध भी अपने अंडर कर दिया। इस टाइम पे ब्रिटिश ने एक आर्ग्यूमेंट्स लगाई, एक मतलब एक, एक शर्त रखी। उन्होंने बोला कि obliged by duty to take over Awadh in order to free the people from the misgovernment of the Nawab. So इसमें उन्होंने बहुत ये ह्यूमिलेटिंग वे था जिसमें उन्होंने नवाब को डिपोज कर दिया और अवध के जो लोग थे उन्होंने मतलब एक बहुत ही ग्रेट रिवॉल्ट ज्वाइन करी 1857 की। सो, यहाँ पे देखो हमारे पास तीन मैप्स है, जहाँ पे जो रेड वाला पार्ट है, जो येलो वाला पार्ट है, जो क्रीम वाला पार्ट है, वो ब्रिटिश एरिया के अंडर का रूल है, ठीक है। 1897 में हम देखें तो ठीक है, इतना सा एरिया जो ब्रिटिशर्स ने अपने अंडर कर लिया है, ठीक है। फिर आता है 1840, तो 1840 में उन्होंने इतनी सारी जगह घेर ली है, देखो ये वाला, ये वाला, यहाँ, यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा, और हर जगह से थोड़ी थोड़ी जगह तो इन्होंने घेर ही लिया, आप देखो। फिर अब हम हाँ आए अगर 1857 में, सो यहाँ पे देखो ऑलमोस्ट मतलब कितना सारा एरिया इन्होंने अपने अंडर कर लिया था उस टाइम तक, ठीक है। तो सेटिंग अप न्यू एडमिनिस्ट्रेशन, जब ये सब कुछ हो रहा था तो ऑफकोर्स ये लोग नई एडमिनिस्ट्रेशन भी सेटअप कर ही लेंगे। तो उस टाइम पे जो वॉरेन हेस्ट, वॉरेन, वॉरेन हेस्टिंग थे उस टाइम के गवर्नर जनरल, उन्होंने बहुत सारी इंपॉर्टेंट फिगर्स निकाली, बहुत सारे रूल्स निकाले ताकि वो अपनी कंपनी के पावर को एक्सपेंड कर सके। सो, इस टाइम पे कंपनी ने एक्वायर किया पावर, मतलब बंगाल को तो उन्होंने एक्वायर कर ही लिया था, साथ में बॉम्बे और मद्रास भी उनके अंडर चला गया। सो, जो ब्रिटिश टेरिटरी थी उनको डिवाइड करा गया एडमिनिस्ट्रेशन यूनिट्स में, जिनको प्रेसिडेंसी बोला गया, ठीक है। उस टाइम पे तीन प्रेसिडेंसी थी, the Bengal presidency, the Madras presidency and the Bombay presidency, ठीक है। इन सभी के अब अपने गवर्नर थे, ठीक है। और जो सुप्रीम हेड था इस एडमिनिस्ट्रेशन का was the governor general Warren, Warren Hasting जो थे वो पहले गवर्नर जनरल थे जिन, जिन्होंने ऐसे एडमिनिस्ट्रेशन मतलब मतलब इंट्रोड्यूस करी, ठीक है। सो 1772 में उन्होंने नया सिस्टम बनाया इसका, जस्टिस का। सो, उसमें उन्होंने दो कोर्ट बनाई, एक हुई क्रिमिनल कोर्ट, एक हुई सिविल कोर्ट। उसमें जो मौलवीज थे और जो हिंदू पंडित हिंदू पंडित थे उनको इंडियन लॉज बताने के लिए उन्होंने बोला कि ठीक है तुम लोग इंडियन लॉज पे बताओ। और जो यूरोपियंस थे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, उन्होंने मतलब सिविल कोर्ट्स में अपना प्रिसाइड करना शुरू कर दिया था। तो उस टाइम पे जो ब्राह्मण पंडित थे उनकी जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम वो फेस कर रहे थे वॉज कि मतलब हर एक ब्राह्मण पंडित अब अपनी जगह के अकॉर्डिंग अलग अलग नॉलेज देता है, मतलब थोड़ा थोड़ा अलग नॉलेज देता है। और उन स्कूल का नाम था धर्मशास्त्र। तो एंड में दो हज़ार नाइन सॉरी सेवनटीन फिफ्टी सेवन में उन्होंने क्या करा कि ग्यारह पंडित को इकट्ठा करा और बोला कि जो भी तुम्हारे हिंदू लॉज है उनको मतलब उनका एक एक कंक्लूज एक मतलब एक वो बुक एक कंपाइल कर दो जिसमें सारे रूल्स लिखे हों। सो एम डी हलहद जो एम डी अलहद है उन्होंने ट्रांसलेट करा इनको इंग्लिश में। और 1778 में फिर मुस्लिम लॉ के साथ भी सेम चीज़ हुई गई जो भी यूरोपियन जजेस ने मतलब यूज़ करते थे, ठीक है। सो 1773 के एक्ट के बाद जो सुप्रीम कोर्ट था उसको एस्टेब्लिश किया गया और जो कोर्ट ऑफ अपील थी द सदर निज़मत अदालत, उसको भी सेटअप किया गया कोलकाता में। फिर जो प्रिंसिपल फिगर्स थी उस टाइम पे जो इंडियन डिस्ट्रिक्ट इंडियन डिस्ट्रिक्ट की that was collector. Collector का मतलब कलेक्टर ही है। तो कलेक्टर सब कुछ करेगा, वो रेवेन्यू भी लेगा, वो टैक्स भी करेगा, उसके बाद लोअर ऑर्डर भी मेंटेन करके रखेगा और जजेस की हेल्प से डिस्ट्रिक्ट को मतलब थोड़ा संभाल के रखेगा। पुलिस ऑफिसर्स होंगे, दरोगाज होंगे, उसके ऑफिस होगा, मतलब सब कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से वो मतलब डिस्ट्रिक्ट को अपना वो करेगा, कंट्रोल करेगा, ठीक है। द कंपनी आर्मी, अब इतना सब कुछ पढ़ लिया, अब इनके आर्मी के बारे में भी देख लेते कि इन्होंने आर्मी कैसे बनाई थी। तो जो कॉलोनियल रूल थे इन्होंने मतलब इंडिया में कुछ आइडियाज़ लेकर आए थे ये एडमिनिस्ट्रेशन के और रिफॉर्म के। तो जो मुगल आर्मी थी उनका मेनली मतलब जो कंपोज थे डैट वाज कवेलरी, यानी कि सवार, जो सवार से मतलब उनका ट्रेन शोल्डर्स थे जो घोड़े पे बैठते थे, घोड़े पे वो लड़ाई करते थे। उसके अलावा कुछ थे पैदल शोल्डर्स, कुछ ऐसे थे जिनको आर्करी आती थी और कुछ ऐसे थे जिनको स्वॉर्ड्स के साथ लड़ाई करना आया करती थी, ठीक है। तो वहाँ पे अलग अलग जगह के अकॉर्डिंग ना वो अलग अलग लोगों को भेजा करते थे। तो जैसे रूरल एरिया हो तो वहाँ पे ज़्यादातर जो है वो पैदल सोल्जर्स को ही भेजा करते थे। तो ऐसे चेंज हमें देखने को मिले एटीन सेंचुरी में जब मुग़ल जब मुग़ल मतलब जब मुग़ल सक्सेसर थे उन्होंने अवध और बनारस जैसी जगहों को मतलब रिक्रूट रिक्रूट कर दिया आर्मीज़ के लिए और वहाँ पे प्रोफेशनल सोल्जर्स को उन्होंने ट्रेन करना शुरू कर दिया। तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उन्होंने भी सेम ही मेथड अपनाया, उन्होंने भी सेम चीज़ करी और सिपाही आर्मी बना दी जो कि इंडियन वर्ड सिपाही से उन्होंने लिया था, ठीक है।
सो, जो वेलफेयर और टेक्नोलॉजी थी वो 1820 में चेंज हो गई ऑफ कोर्स, मतलब 1820 के जो टाइम था यानी कि 1820 से लेके 1830 तक का टाइम पे काफ़ी हमें चेंज देखने को मिला। तो जो आर्मी की, जो कंपनी की आर्मी है उन्होंने भी डिक्लेयर कर दिया कि वो मतलब, मतलब जो भी ब्रिटिश आर्मी है वो उसके बाद ब्रिट-, बुर्मा के अगेंस्ट उन्होंने फाइट करी, अफ़गानिस्तान के, इजिप्ट के, और वहाँ से शोल्डर्स को लेकर आए विद मस्केट्स एंड मतलब मैच हो, मैच लॉक्स। सो जो मुस्केट है वो, वो लोग थे जिनके पास बहुत ही हैवी गन हुआ करती थी और वो मतलब इन्वेंट्री शोल्डर्स को यूज़ किया करते थे। और मैच लॉक भी मतलब एक टाइप ऑफ गन ही हुआ करती थी जिनमें पाउडर भरा जाता था, ठीक है। सो ये वो लेकर आए वो लोग जैसे जैसे मतलब जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज हुई। सो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में जो ब्रिटिश थे उन्होंने ना यूनिफॉर्म मिलिट्री कल्चर यहाँ पे शुरू कर दिया इंडिया में, ठीक है। सो जो शोल्डर्स थे उनको वो रोज़ ही मतलब यूरोपियन स्टाइलिंग ट्रेनिंग किया करते थे, वो ड्रिल भी करते थे, उनको पूरा डिसिप्लिन का ध्यान रखा, रखा जाता था। उसके बाद मतलब उनकी लाइफ काफ़ी चेंज हो गई थी बिकॉज वो सब कुछ यूरोपियन की तरह करवा रहे थे। सो, उसके बाद, अ, ऐसा मतलब अब ऐसा हो रहा है कि देखो आप शोल्डर, आप सोल्जर हो तो कास्ट सिस्टम बहुत था, तो अलग-अलग कास्ट के लोग वहाँ पे मतलब शोल्डर बन रहे थे, शोल्डर्स बन रहे थे। तो लोगों ने ना ये चीज़ इग्नोर नहीं करी, लोगों ने ये सब कुछ बोला कि हम तो ये चीज़ नहीं देखेंगे अगर तुम हमें ऐसा कर रहे हो। तो उन लोगों ने इसके खिलाफ भी रिवोल्ट लड़ी, which was the revolt of 1857, जो कि चैप्टर 5 में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, यहाँ पे नहीं करेंगे, ठीक है। So here is the conclusion of the chapter कि कैसे कैसे इन कैसे कैसे ब्रिटिशर्स आए, कैसे वो ट्रेड का मेन मोटिव लेकर आए थे और कैसे उन्होंने मतलब टेरिटरी हमारे ऊपर पछानी शुरू कर दी, ठीक है। सो यहाँ पे देखो एटीन फिफ्टी सेवन, 1857 में जो कंपनी थी उन्होंने मतलब उनका जो डायरेक्ट रूल था डैट वाज ओनली मतलब अबाउट 63% ऑफ द टेरिटरी और 78% of the population of Indian subcontinent. So yes, that is it for the video and the chapter. I hope you like this video. ये चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग था। So yes, we are gonna discuss such chapters in the book और आने वाले सारे चैप्टर्स में। So yes, thank you, thank you very much.